हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। मैं शीतल शर्मा आपकी जी जे के फैकल्टी Oliveboard पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम करने वाले हैं SSC CGL का all India weekly live test tier one GA video solution, जो आपका कल और आज यानी कि ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवेंथ नवंबर को हुआ। तो इसका लाइव मॉक GA सॉल्यूशंस हम लोग करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं सेशन। और इसके अलावा बता दूं कि Oliveboard के प्रैक्टिस सेट आप ले सकते हैं सीजीएल के लिए। इसके अलावा आप SSC सुपर एलीट में ssc के जितने भी कोर्सेज हैं, जितने भी एग्ज़ाम, चाहे सीपीओ चाहे सीजीएल हो चाहे एमटीएस हो, उन सभी को आप अवेल कर सकते हैं। आपको सिर्फ सुपर एलीट खरीदते वक्त शीतल कोड का यूज़ करना है। इससे आपको यहाँ पर सबसे ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा। S H double E T A L Sheetal नाम है मेरा, तो ये वाला कोड यूज़ करने पर मैक्सिमम ऑफ मिलेगा। ये आपको जो कोर्सेज़ हैं ये मिल जाएंगे Oliveboard की ऐप पर। यहाँ पर आपको मेरे पेड बैचेस भी मिल जाएंगे। शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर जो आया था, पहला क्वेश्चन कह रहा है which of the following Veda included Gayatri मंत्र। इनमें से कौन से वेद के अंदर गायत्री मंत्र जो था वो इंक्लूडेड था यानी कि शामिल था। आंसर क्या हो जाएगा, जो हमारा सबसे पुराना वेद है, क्या नाम है उसका, ऋग्वेद। ऋग्वेद के अंदर यहाँ पर गायत्री मंत्र का मेंशन किया गया है। दूसरा, इसके अलावा गायत्री मंत्र जो है ये सबसे ज़्यादा जाने माने मंत्रों में से एक माना जाता है और बोला जाता है कि ये भगवान सूर्यदेव के लिए गायत्री मंत्र जो है ये समारत ब्राह्मण के हिसाब से ये गायत्री मंत्र सूर्यदेव को जाता है, यानी कि उनके लिए उसका प्रतिनिधित्व करता है। उसके अलावा यहाँ पर ऋग्वेद जो है जिसके अंदर गायत्री मंत्र का लिखा हुआ है और काफ़ी सारी स्टोरीज और काफ़ी सारे सोर्सेज ये कहते हैं कि गायत्री मंत्र काफ़ी हीलिंग पावर भी रखता है इसके अंदर, तो आपने जनरली देखा भी होगा। लेकिन यहाँ पर जैसे कि आपका ओल्डेस्ट वेद माना जाता है ऋग्वेद, ऐसे ही आपका सबसे ज़्यादा अर्ली या सबसे लेटेस्ट वेद या सबसे यंगेस्ट वेद किसे कहा जाता है, जो सबसे नया न्यूएस्ट और यंगेस्ट या सबसे लास्ट वेद जो आया, तो याद रखना आंसर क्या हो जाएगा, अथर्ववेद हो जाएगा। इनफैक्ट जो आपका ऋग्वेद है, इसके बाद कौन सा, यजुर्वेद, फिर आपका कौन सा है, सामवेद। इन तीनों को अगर मैं यहाँ पर जोड़ूँ तो इनको तीनों को मिलाकर बोला जाता है इधर त्रिवेद। ठीक है, तो ये क्या बोले जाते हैं, त्रिवेदा भी कहा जाता है इन तीनों की जोड़ी को। नेक्स्ट is here यहाँ पर what is the old name of Singapore. Singapore का पुराना नाम क्या है, पहले किस नाम से सिंगापुर को जाना जाता था। आंसर क्या हो जाएगा, आंसर आंसर हो जाएगा तेमासेक। तेमासेक पहले सिंगापुर का नाम होता था। तेमासेक जो है ये काफ़ी हद तक इसका सेम रूट है तासेक जैसा, यानी कि सेक इसमें भी है और तेमासेक के अंदर भी सेक है। तासेक जो है इस वर्ड का मतलब माले भाषा के अंदर लेक यानी कि झील हुआ करता है, यानी कि एक ऐसा भूमि का क्षेत्र जो अपने आसपास जिसके क्या है, पानी ही पानी है। तो उस हिसाब से तमासेक जो है वो सिंगापुर को कहा जाता था। उसके भी अराउंड वो कैसा है, piece of land surrounded by water ही तो है, पानी से घिरा हुआ है। इसके अलावा कुछ और यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स भी कहते थे कि तमासेक जो नाम लिया है ना, ये यहाँ पर वियतनामी भाषा से लिया गया है, जहाँ पर वियतनामी भाषा के अंदर इसका मतलब होता है एक मरा हुआ राजकुमार। तो कुछ इस टाइप की बातें भी इसके रिगार्डिंग बोली जाती हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर which of the following is an example of Echinodermata. यहाँ पर एचिनोडर्मेटा या एकाइनोडर्मेटा जिसे कहा जाता है, तो ये एकाइनोडर्मेटा का एग्जाम्पल क्या है, यानी कि ये एक आपकी ना सी या मरीन स्पीशीज, यानी कि जो समुद्री एक प्रजाति को कहा जाता है। क्या वो सी कुकुम्बर है, स्क्विड है, पर्ल ओइस्टर है या फिर ऑक्टोपस है? आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इधर आपका सी कुकुम्बर। तो याद रखना, देखो क्या होता है एक एचिनोडर्माटा के अंदर इस टाइप के यहाँ पर दिखने वाले जो क्रीचर्स होते हैं, जिनकी इस टाइप की क्या होती है यहाँ पर विभिन्न अंग होते हैं, और जिनका जो, अब तुम कहोगे कि मैम ऑक्टोपस, लेकिन ऑक्टोपस का तो यहाँ पर एक हेड भी होता है ना, ऑक्टोपस का एक हेड होता है और उसके बाद में उसके जो नीचे का एरिया है वो इस टाइप का होता है। लेकिन इसके अंदर जैसे आपने कई बार देखा होगा इस टाइप का ये बना होता है, आपने समुद्री उसके अंदर देखा होगा। तो इसके अंदर आने वाले जैसे कि आपकी स्टारफिश, ये इसका पार्ट है एचिनोडर्मेटा का, स्टारफिश जिसको एस्ट्रियास भी कहा जाता है। फिर एक आता है आपका सी अर्चिन जिसको एचिनस कहा जाता है, एंटेडोन जो कि सी लिली के नाम से फेमस है, सी ककम्बर जो कि क्यूकमरिया बोला जाता है, और एक ब्रिटल स्टार जिसको हम क्या कहते हैं ओफूरिया कहते हैं। तो ये सारे किसके पार्ट है, तो ये याद रखना ये सारे एकिनोडर्माटा के पार्ट हैं। यानी कि जितने भी समुद्री ऐसी प्रजातियां जिनके पास में एक ऑर्गन सिस्टम लेवल होता है, इस टाइप के डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं जहां पर इसके ये बीच में ये डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हैं, यहाँ पर सेंट्रल रिंग कनाल है, इस टाइप की यहाँ पर इनका जो फुट एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर you know बहुत ही ज़्यादा सिमेट्रिकल होते हैं, ये रेडिकली इनके अंदर सिमेट्री होती है, एक जैसे दिखने वाले इनके अंग होते हैं, और इस टाइप की चीज़ों को एकिनोडर्माटा कहते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर Phag dance is popular dance form of which of the following. Phag dance जो है ये कहाँ पर जनरली किया जाता है, बिहार, हरियाणा, राजस्थान या फिर झारखंड। इसके अंदर आंसर हो जाएगा आपका हरियाणा। फाग डांस जो है ये एक लोक नृत्य है जो हरियाणा और हरियाणा के आसपास की जगहों पर भी परफॉर्म किया जाता है, और जनरली फागन का जो महीना होता है उससे ये नाम लिया गया है फाग का, तो लोग इसको फाग बुलाते हैं। तो ये जो लोक नृत्य है ये जो हरियाणा का कृषि समुदाय है ना, जो कृषि लोग हैं वो इसको सेलिब्रेट करते हैं, और ये जनरली आपका फरवरी या मार्च के महीने में मनाया जाता है जो कि फागन महीना होता है हिंदू कैलेंडर के हिसाब से, तो इसी के उस पर इसको नाम भी फाग मिला। नेक्स्ट यहाँ पर तेलंगाना बेस्ड महालिंगम गोविंदराज जो है उन्होंने अभी नॉर्मन ई बोर्लो अवार्ड जीता। अब आप लोगों को पता ही तो होगा कि यहाँ पर नॉर्मन बोर्लो जो है ये फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन यानी कि हरित क्रांति के जनक कहे जाते हैं। अब ये अवार्ड इनमें से किसको दिया गया और तो वो है महालिंगम गोविंदराज। कहाँ से हैं? तेलंगाना से हैं। लेकिन पूछ रहा है कि किस लिए दिया गया है इनको, तो याद रखना इन्होंने अनुसंधान और अनुप्राय के क्षेत्र में इनको दिया गया। इन्होंने कुछ एक फील्ड रिसर्च किया है, उसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें जो इनको पता चली वो इन्होंने अप्लाई भी की, तो उसके लिए यहाँ पर नॉर्मन ई बोर्लो अवार्ड जो है ये फील्ड रिसर्च और एप्लीकेशन के लिए दिया जाता है, जो इस बार किसको दिया गया? तेलंगाना के जो कृषि वैज्ञानिक है महालिंगम गोविंदराज, उनको यहाँ पर दिया गया फील्ड रिसर्च और एप्लीकेशन के लिए। नेक्स्ट है यहाँ पर which of the following detects defects और also known as dislocation defect is shown by ionic solid, यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा दोष है जो अव्यवस्था दोष के रूप से भी जाना जाता है, यानी कि जहां पर आयनी ठोस द्वारा जिसको दर्शाया जाता है। आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा फ्रेंकल डिफेक्ट जो है वो कैसा होता है? आयोनिक सॉलिड जो होती है जिसके अंदर आयंस वगैरह होते हैं ना आपके, तो वो उसके अंदर अगर कोई इस टाइप का मिसमैच है और यहाँ पर कोई डिफेक्ट है तो उसको फ्रेंकल डिफेक्ट के नाम से भी जानते हैं। जहाँ पर जो आपके स्मॉलर आयन होते हैं ना, छोटे आयन जिनको हम कैटन भी बोलते हैं, तो वो यहाँ पर अपनी जो नॉर्मल साइट है उससे डिसलोकेट होकर किसी दूर की साइड पर चले जाते हैं। तो जनरली हमको यहाँ पर बीच में एक गैप जो देखने को मिलता है उसकी ओरिजिनल साइड से लेके जो नई लोकेशन पर वो गया है उसको क्या बोलते हैं? फ्रैंकल डिफेक्ट यहाँ पर कहा जाता है। इसके अंदर काफ़ी लार्ज डिफरेंस भी देखा जाता है साइज ऑफ आयन्स के केस में, और ये सारे के सारे इसके एग्जाम्पल हैं जो आपको दिए हुए हैं जिंक टू से लेके एवरीथिंग। नेक्स्ट is यार इकोनॉमिक सर्वे 2022 का उसने मेंशन किया कि जो वर्ल्ड बैंक है उसको यहाँ पर पता चला कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का पॉजिटिव इम्पैक्ट है ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन के अंदर, जो हमारा ग्रामीण भारत है ना उसके अंदर। तो इस इवैल्यूएशन के अनुसार यहाँ पर पता चला कि जो कनेक्टेड बसावटें हैं, यानी कि यहाँ पर जो आपका शेयर ऑफ बेबीज़ है जो घर पर डिलीवर होते हैं उसके अंदर यहाँ पर कितना डिक्रीज देखा गया, यानी कि कनेक्टेड बसावटों में घर पर जन्म लेने वाले जो शिशु हैं उसकी हिस्सेदारी में कितने प्रतिशत कम आई, कमी आई है। यानी कि अगर हम बात करें कि घर पर डिलीवर कराने की ज़रूरत अब कम होती जा रही है, तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, याद रखना यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका थर्टी परसेंट, तीस प्रतिशत की गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है। तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर एक इकोनॉमिक सर्वे हुआ था, वर्ल्ड बैंक ने 2019 में किया था। ये एक स्कीम थी आपकी प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, उसके ऊपर जहां पर इन्होंने बोला कि जो ग्रामीण क्षेत्र है उसके अंदर भी काफ़ी अच्छा मानव विकास हो रहा है, यानी कि अब लोग जो हैं घर पर शिशु पैदा करने की बजाय बच्चों को हॉस्पिटल में पैदा करा रहे हैं। तो इस तरीके से एक तरीके से लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेशो भी बढ़ेगी। और यहाँ पर जो बच्चे मिडल या हाई स्कूल में रहते हैं 2017 के अंदर, अब उनको यहाँ पर देखा गया कि 0.7 साल ज़्यादा उन्होंने स्कूलिंग किया, यानी कि एक तरीके से औसतन उनका जो स्कूलिंग यानी शिक्षा दर जो है वो भी यहाँ पर बढ़ा है। जबकि घर पर होम पर घर पर डिलीवर होने वाले बच्चे जिनको घर पर जन्म करवाया जाता है दाई माँ के थ्रू, उसके अंदर तीस प्रतिशत की गिरावट आई है।
जबकि जितने भी बच्चे हैं जो भी चार साल की उम्र से कम की एज के हैं उनके अंदर टीकाकरण की जो प्रतिशत है वो पंद्रह प्रतिशत यहाँ पर बढ़ा है, जहाँ पर लड़का और लड़की दोनों का ही टीकाकरण कराया गया है। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका the meeting known as Cripps mission जो दिल्ली में हुआ था 22 मार्च से लेके 12 अप्रैल तक, ये कौन से साल के अंदर करवाई गई? तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो आपको पता ही होगा क्रिप्स मिशन से रिलेटेड कि मैम 1942 के अंदर यहाँ पर 22 अप्रैल बाईस मार्च से लेके 12 अप्रैल 1942 उन्नीस सौ बयालीस तक ये क्या कराया गया था, यहाँ पर क्रिप्स मिशन एक मीटिंग के तहत आया था जिसको हम क्रिप्स मिशन भी कहते हैं। और यहाँ पर एक तरीके से एक रैली टाइप यहाँ पर निकाली गई थी क्रिप्स मिशन के अगेंस्ट। और यहाँ पर इन्होंने अपना जो इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग है वो इसका यहाँ पर उनको ये क्रिप्स मिशन जो है वो यहाँ पर सही नहीं लगा और इंडिया यहाँ पर अपनी कंट्री को डिफेंड कर रहा था जापानीज इन्वेशन के अगेंस्ट। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका the forest right act of two thousand six recognizes the rights of which of the following. इनमें से किसके जो अधिकार हैं वो यहाँ पर 2000 वर्ष 2006 के अंदर वन अधिकार अधिनियम किसके अधिकारों को मान्यता देता है? आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? पहला कह रहा है forest dwelling and tribal communities, यानी कि वन में निवास करने वाला आदिवासी समुदाय या फिर पारंपरिक वनवासी या फिर वन में स्थित लोग और गैर सरकारी संगठन। आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो याद रखना यहाँ पर जितने भी वन में निवास करने वाला आदिवासी समुदाय और जहाँ पर जो बहुत पहले से पारंपरिक वनवासी रहते हैं सिर्फ उन्हीं को यहाँ पर करता है। आंसर क्या हो जाएगा? वन एंड टू ओनली। तो आपका शेड्यूल्ड ट्राइब्स और traditional forest dwellers recognition of forest right act 2006 का आया था, जिसमें इस तरीके के दो लोगों को यहाँ पर क्या दी गई थी, इस टाइप की दो समुदायों को प्रोटेक्शन दिया गया। नेक्स्ट इज यार यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जो है उन्होंने अभी यहाँ पर Baji Raut national football tournament कौन सी जगह पर इसको लॉन्च किया? तो याद रखना ये धैन केनाल उड़ीसा के अंदर लॉन्च किया गया। तो अभी ना फीफा के साथ में और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के साथ में मिलके जो उड़ीसा गवर्नमेंट है और जो हमारी यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है वो अभी फुटबॉल फॉर स्कूल इनिशिएटिव ला रहे हैं, जहाँ पर ज़्यादातर जो यंग बच्चे हैं वो टीवी स्क्रीन्स मोबाइल फ़ोन्स में घुसे रहते हैं, तो उनको फील्ड पर लाने की यहाँ पर बात चल रही है। तो स्कूलों के अंदर जिसके तहत 10 लाख यहाँ पर फुटबॉल्स जो है वो बांटे जाएंगे। किसको बांटे जाएंगे ये 10 लाख फुटबॉल? जितने भी स्कूल स्टूडेंट्स हैं, जितने भी स्कूल्स हैं उनके अंदर बांटेगा कौन? तो आपको पता होगा कि एक काफ़ी बड़े सेंट्रल गवर्नमेंट स्कूल्स हैं जवाहर नवोदय इंस्टीट्यूट। तो ये जो नवोदय इंस्टीट्यूट्स हैं इन्होंने इसको इम्प्लीमेंट करने का बीड़ा उठाया है। कौन से इनिशिएटिव को? फुटबॉल फॉर स्कूल, ये नया इनिशिएटिव चलाया गया है, नई पहल चलाई गई है फीफा द्वारा।
फीफा द्वारा, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन द्वारा और हमारी भारतीय सरकार द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा, ठीक है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के गाइडेंस में, नेतृत्व में इसको शुरू किया गया। नेक्स्ट is your national monetisation pipeline has been developed by whom. इनमें से किसने इसको डेवलप किया है नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन? आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इधर नीति आयोग। नीति आयोग हमारी एक ऐसी थिंक टैंक ऑफ इंडिया माना जाता है जो इस टाइप की डिफरेंट चीज़ें यहाँ पर सामने लेके आते हैं। तो अब इन्होंने यहाँ पर बोला एसेट का मोनेटाइजेशन यहाँ पर होना चाहिए कि बहुत सारे आपके you know आपने देखा होगा कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे कि रोड्स हैं, railways हैं, शिपिंग है, इनके अंदर एसेट का मोनेटाइजेशन होना चाहिए। जो संपत्ति है उसका यहाँ पर क्या होना चाहिए, धन में एकीकरण होना चाहिए। तो जिसके लिए ये नीति आयोग बाकी मिनिस्ट्रीज को साथ में यहाँ पर लेके चल रहा है। अब यहाँ पर जो आपका नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन है उसने यहाँ पर 6 लाख करोड़ रुपए का इन्होंने बोला है कि इस टाइप की जो सरकारी संपत्तियां हैं, जो बड़े-बड़े इस टाइप के बिल्डिंग्स या जो भी संपत्तियां एसेट वगैरह हैं, उनको 4 साल के अंदर इस 6 लाख करोड़ तक का ये पोटेंशियल रखती हैं कि अगर मान लीजिए कि इनसे हम बहुत सारा पैसा जो है वो इकट्ठा कर सकते हैं, पैसा हमें मिल सकता है 2022 से लेकर 2025 का जो वित्तीय वर्ष है तब तक। तो इसके लिए टोटल यहाँ पर 5 सेक्टर इन्होंने रखे हैं जिसमें 83% टोटल पाइपलाइन का इनको मिलने वाला है। 5 सेक्टर कौन सा है? एक तो रोड्स है, एक railways है, एक पावर है। सबसे ज़्यादा रोड का 27%, फिर railways 25%, इतनी संपत्ति है। फिर पावर में 15% और ऑयल एंड गैस पाइपलाइन है इसमें 8% और टेलीकॉम दूरसंचार यानी कि जो फ़ोन वगैरह से रिलेटेड ये 6%। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका which of the following state has the second highest literacy in India as per the census of 2011। यानी कि यहाँ पर दूसरी ऐसी कौन सी स्टेट है जिसको यहाँ पर क्या मिला है, जिसका सबसे ज़्यादा, अब देखो तुमको पता है साक्षरता दर सबसे ज़्यादा किसकी है, केरल में है। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ लिया, एग्जामिनर जब फंसाएगा तो कैसे फंसाएगा, ऐसे फंसा देगा, बोलेगा दूसरी स्टेट बताओ। तो मैम ये तो हमने पढ़ी नहीं थी, आपको पता है कि केरल फर्स्ट है तो याद रखना यहाँ पर दूसरी स्टेट कौन सी है, मिजोरम। तो यहाँ पर और फर्स्ट स्टेट जैसे आपकी केरला है ना यहाँ पर, तो फर्स्ट यूटी है लक्षद्वीप। ओवरऑल अगर स्टेट और यूटी दोनों को कंबाइन करूँ तो सबसे ज़्यादा दर किसका है, केरला का। कितना है literacy rate, total overall literacy rate है इसका 94%, जबकि लक्षद्वीप जो है इसका 91.85% है। किसके अकॉर्डिंग, जो 2011 का जनगणना हुआ था ना उसके अकॉर्डिंग। फिर यहाँ पर तीसरे नंबर पे कौन आता है, तीसरे नंबर पे आता है मिजोरम। अब लक्षद्वीप क्योंकि ये तो यूटी हो गया तो पहली स्टेट ये हो जाती है फर्स्ट स्टेट, और ये क्या हो गया, फर्स्ट यूटी हो गया।
तो दूसरी स्टेट बतानी है, दूसरी स्टेट कौन सी निकल के आई? मिजोरम निकल के आई, जो वैसे ओवरऑल तीसरे नंबर पे थी। इसकी साक्षरता दर कितनी? 91.33%। और फिर इसके बाद में गोवा जो है वैसे तो चौथे नंबर पर, लेकिन थर्ड स्टेट है ये, जिसकी साक्षरता दर कितनी है? 88.70%। वैसे आपको इस टेबल में भी दिया हुआ है, ये भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका world highest motorable road is located in which pass. ये कौन से ऐसे दर्रे के पास में ये विश्व की सबसे ऊंची मोटर यहाँ पर मोटरेबल रोड होता है जहाँ पर जो आपके व्हीकल्स हैं, जो आपके वाहन हैं वो आ जा सकते हैं, मतलब आने जाने वाला रास्ता है उधर, वहाँ गाड़ियाँ चल सकती हैं। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इधर उमलिंगला पास। तो उमलिंगला पास जो है इसको किसने बनाया? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने, जिसको ब्रो भी कहते हैं। उमलिंगला पास जो है ये लद्दाख के अंदर पड़ता है और ये सबसे ज़्यादा ऊंचाई वाला, कितनी ऊंचाई पे है ये? तो अगर आपसे पूछेगा कितनी ऊंचाई पे है तो याद रखना उन्नीस हज़ार चौबीस फीट की ऊंचाई पे है। तो उन्नीस हज़ार से ज़्यादा फीट की ऊंचाई पर ये सबसे ऊंचा ऐसा आने जाने वाला रोड है उमलिंगला पास लद्दाख के अंदर। फिर कई बार पूछता है कि ये पास किसको कनेक्ट करता है, तो ये जो रोड है उमलिंगला पास के थ्रू, ये जो रोड है ये आपका Chumar sector of eastern Ladakh जो है उसको यहाँ पर रोड उसको कनेक्ट करता है। तो ये चिसुमले और धेमचुक को यहाँ पर ले से कनेक्ट करने का काम करता है, ले से जोड़ने का काम करता है इन दो जगहों को, चिसुमले और धेमचुक को, ठीक है। अब यहाँ के लोकल लोग इसको यहाँ पर काफ़ी यूज़ करते हैं और इसका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कॉन्ट्रीब्यूशन भी है लद्दाख के अंदर टूरिज्म प्रमोट करने में, क्योंकि देखो जब तक आने जाने की जगह नहीं होगी तो लोग जाएंगे कहाँ से। नेक्स्ट है यहाँ पर which of the following Harappan site is not situated in Gujarat. इनमें से कौन सी ऐसी आपकी हड़प्पन स्थल है जो गुजरात के अंदर स्थित नहीं है? आंसर हो जाएगा यहाँ पर आलमगीरपुर। तो आलमगीरपुर जो है ये कहाँ पर है आपका? उत्तर प्रदेश के अंदर है, ना कि गुजरात के अंदर। तो इंडस वैली, सिंधु घाटी या मैं हड़प्पा सभ्यता कहूँ तो ये आपको पता है आपके ब्रॉन्ज एज के अंदर आई थी, यानी कि 2500 से लेकर 2000 बीसी के बीच में। अब यहाँ पर इसको चार ऐसी जो सबसे पुरानी सभ्यताएं हैं विश्व की, उनमें से ये एक मानी जाती हैं। तो अब यहाँ पर आपसे अगर पूछेगा कि कौन-कौन सी ऐसी हड़प्पन साइट्स या इंडस वैली साइट्स हैं, तो एक आपका धोलावीरा गुजरात के अंदर, कालीबंगन राजस्थान, लोथल गुजरात के अंदर। लोथल आपका पोर्ट सिटी भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ से ज़्यादातर बंदरगाह यानी कि जो भी समुद्र के सहारे जो भी व्यापार होता था वो इधर होता था। फिर यहाँ पर सरकोतड़ा ये गुजरात के अंदर, दैमाबाद दियामाबाद ये महाराष्ट्र के अंदर, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश, भगवानपुरा और बनावली ये दोनों हरियाणा के हैं, जबकि कुंतासी पादरी गुजरात का और मऊदा जो है ये जम्मू का। तो जो एक एक है ये आपको याद रखने हैं। जैसे उत्तर प्रदेश का यहाँ पर एक ही दिया हुआ है आलमगीरपुर, मऊदा कहाँ का दिया हुआ है? जम्मू का दिया हुआ है। हरियाणा के दो हैं, दो हैं भगवानपुरा और बनावली, है ना। और ज़्यादातर इसमें गुजरात के हैं जैसे कि धोलावीरा, राजस्थान का एक है कालीबंगन, है ना।
नेक्स्ट है यहाँ पर आपका which state has the largest number of sugar mills in India. वैसे देखो काफ़ी सारी साइट्स हैं, इसमें जो दिया हुआ है उससे भी काफ़ी ज़्यादा साइट्स हैं, तो डिफरेंट साइट्स हैं, लेकिन यहाँ पर आपका आलमगीरपुर आपको याद रखना है, ये काफ़ी बड़ी बड़ी प्रोमिनेंट साइट्स हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर कौन से स्टेट के अंदर सबसे ज़्यादा शुगर मिल है, यानी कि चीनी की मिलें किस राज्य में सबसे ज़्यादा, ये नहीं पूछ रहा कि चीनी का उत्पादन कौन सबसे ज़्यादा कर रहा है। तो आपको पता है कि दो ऐसे स्टेट हैं जिनका आपस में हमेशा ना यहाँ पर युद्ध चलता रहता है, एक उत्तर प्रदेश और एक महाराष्ट्र, आपस में लगे रहते हैं ये, कभी वो ऊपर कभी वो नीचे, कभी वो ऊपर कभी वो नीचे, इस टाइप से। तो सबसे ज़्यादा जो शुगर की मिलें हैं जहाँ पर चीनी बनाई जाती है, ऐसी मिल जो होती है ना, जो फैक्ट्रियाँ होती हैं जहाँ पर शुगर का उत्पादन होता है, तो ये सबसे ज़्यादा आपकी महाराष्ट्र के अंदर है। महाराष्ट्र में टोटल है 195 मील्स, ठीक है। तो 195 ऐसी शुगर फैक्ट्रीज हैं महाराष्ट्र के अंदर, जबकि उत्तर प्रदेश के अंदर सेकंड नंबर पे आता है 155 मील्स, 155 मीलों के साथ में। पाँच साल के गैप के बाद में महाराष्ट्र जाकर यहाँ पर यूपी को पछाड़ दिया, ठीक है, और यहाँ पर इंडिया का सबसे बड़ा चीनी उत्पादक बन गया। तो पहले उत्तर प्रदेश का यहाँ पर एक मोनोपोली चल रही थी, अब महाराष्ट्र की चल गई है। तो शेखर गायकवाड़ जो कि महाराष्ट्र के शुगर कमिश्नर हैं, उन्होंने यहाँ पर बोला है कि 2021 से 22 के अंदर जो सितंबर, अक्टूबर सितंबर वाला टाइम है ना, 2021 अक्टूबर से लेके सितंबर 2022 तक, ये कह रहे हैं कि टोटल हमारा यहाँ पर कितना हो गया, ऑलमोस्ट अबाउट 138 लाख टन जो है हमने यहाँ पर चीनी का उत्पादन कर लिया है। नेक्स्ट कह रहा है कौन सा शेड्यूल जो है उसको ऐड किया गया था fifty second amendment act of 1985 के तहत। तो याद रखना, देखो आपका आठ शेड्यूल तक तो ऑलरेडी थे ही हमारे संविधान में, नौवां शेड्यूल जो आया था इसको सबसे पहला जो हमारा अमेंडमेंट एक्ट था, सबसे पहली बार कोई चेंज अगर संशोधन किया गया भारतीय संविधान के अंदर 1951 में, सबसे पहला संशोधन था ये भारतीय संविधान के अंदर, और पहली संशोधन में नाइन शेड्यूल डाल दिया। इसमें कुछ आपके ज़्यादातर जो कानून डाले वो लैंड रिफॉर्म्स के थे। फिर यहाँ पर टेंथ शेड्यूल ऐड होता है, दसवीं जो अनुसूची ऐड होती है वो ऐड की जाती है फिफ्टी सेकेंड यानी कि बावनवे अमेंडमेंट एक्ट संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत। अब ये आया था 1985 में। अब क्या ऐड किया गया, बोला एंटी डिफेक्शन लॉ, यानी कि जो आपका गैर दल बदलू कानून है ना वो लाया गया। मतलब एक पार्टी से दूसरी पार्टी में दबादब शिफ्ट करेंगे तो ये भी यहाँ पर अलाउड नहीं है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इधर टेंथ। तो टेंथ शेड्यूल यहाँ पर लाया, इसने बोला कि अगर कोई भी ऐसा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, कोई एमपी है, कोई एमएलए है, अगर वो यहाँ पर दल बदलू चीज़ करता हुआ पाया गया तो उसके बेसिस पर उसको डिस्क्वालीफाई भी किया जा सकता है। तो यहाँ पर इसको ऐड किया गया। नेक्स्ट है इधर जॉर्जिया मेलोनी, ये यहाँ पर फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर इनमें से कौन सी कंट्री की बनी।
पहली महिला प्रधानमंत्री। तो याद रखना जॉर्जिया मेलोनी जो है ये Italy party, brothers of Italy party की ये लीडर कही जाती है। एक तरीके से इन्होंने यहाँ पर ना Italy brothers of Italy movement भी चलाया था, तो उसकी ये लीडर हैं, उसकी अगुवाई कर रही हैं और इन्होंने इटली का जो इलेक्शन है वो जीत लिया है और मारियो द्रागी को यहाँ पर काफ़ी बड़े मार्जिन से इन्होंने हरा दिया। तो जॉर्जिया यहाँ पर जॉर्जिया मेलोनी बनी है इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री, वो भी राइट विंग गवर्नमेंट से आई है, इससे पहले लेफ्ट विंग की गवर्नमेंट चल रही थी। इन्होंने यहाँ पर 43% वोट्स जो है यहाँ पर ये इनके अलायंस ने इधर क्लेम किए। टोटल यहाँ पर 114 सीट्स थी जो इन्होंने यहाँ पर क्लेम की हैं, उसमें से 43%। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका रेडिएटिव जोन जो सूर्य का होता है और उसकी जो दूसरी लेयर है, दूसरी परत है, जिसको हम क्या कहते हैं, कन्वेक्शन जोन कहते हैं। तो इसके बीच में जो ट्रांजिशन जोन आता है उसको इधर क्या कहा जाता है, तो आपको पता होगा इसको क्या कहा जाता है, टेकोक्लाइन जो है वो कहा जाता है। तो याद रखना जो आपका रेडिएटिव जोन होता है सन का, जहाँ से रेडियो एक्टिव डिफरेंट रेडिएशंस निकलती हैं, और एक आपका होता है कन्वेक्टिव जोन जहाँ से जो ताप होता है वो निकलता है। इसके बीच का जो ये जोन है इसको क्या कहा जाता है, टेकोक्लाइन कहा जाता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर सन जो है वो काफ़ी रोटेट करता रहता है, अपने उधर रोटेट करने की वजह से, सूर्य के अपने ही इर्द गिर्द घूमने की वजह से, अपने ही गिर्द पे घूमने की वजह से क्या होता है, ये हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर बहुत सारी इस टाइप की जो रोटेशन होती है और सन की जो रोटेशन की वजह से, घूमने की वजह से जो काफ़ी सारे चेंजेस आते हैं, बदलाव आते हैं रैपिडली, उनको टेकोक्लाइन कहा जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका खोमोक दो स्ट्रिंग्स और गुबगुबा एक स्ट्रिंग, ये किसके इंस्ट्रूमेंट है, यानी कि एक तार वाला गुबगुबा, दो तार वाला खोमोक, ये कौन से भारतीय ऐसे स्टेट के लोकगीत से जुड़े हैं जिसको क्या कहा जाता है, जिसको कहा जाता है बाउल। तो आंसर यहाँ पर क्या होगा, फटाफट से सभी लोग बता सकते हैं। यहाँ पर आंसर हो जाएगा इधर बंगाली। ठीक है, तो ये बंगाल का जो लोकगीत है बाउल जिसे कहा जाता है, उसके अंदर यहाँ पर दो तार वाला खोमुक यूज होता है और गुबगुबा एक स्ट्रिंग वाला, एक तारा जैसा दिखने वाला ये क्या होता है, एक वाद्य यंत्र है जिसको यहाँ पर यूज किया जाता है। एक पतला यहाँ पर रबर का ड्रम जो होता है वो अटैच होता है एक सूखे हुए गार्ड यानी कि लौकी के अंदर यहाँ पर, और जो आपका ये इंस्ट्रूमेंट है ये जनरली बंगाली म्यूजिक के अंदर काफ़ी यूज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आपका, इंडिया का जो क्लीन एयर समिट था 2022 का, ये इनमें से कौन सी जगह पर हुआ? तो याद रखना करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा बेंगलुरु कर्नाटक के अंदर इसको कंडक्ट कराया गया। इसको आई S के नाम से भी जाना जाता है, इंडिया क्लीन एयर समिट। अब ये जो है यहाँ पर इंडिया क्लीन एयर समिट, यहाँ पर बहुत सारे ग्लोबल एक्सपर्ट जो है उन्होंने एयर पॉल्यूशन के ऊपर, क्लाइमेट चेंज, बढ़ते क्लाइमेट चेंज, जलवायु प्रदूषण के ऊपर काफ़ी सारे मुद्दे यहाँ पर उठाए। और याद रखना कि ये कब तक चला, ये 26 अगस्त 2022 तक इसको चलाया गया। नेक्स्ट है यहाँ पर which of the following is an example of tertiary rock, इनमें से कौन सा तृतीयक चट्टान का उदाहरण है? आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? आंसर हो जाएगा मैम नाइस, या जिसको शेल भी कहा जाता है। तो मेटामॉर्फिक रॉक क्या होते हैं गाइज? तो मेटामॉर्फिक रॉक्स जो होते हैं ये ऐसे रॉक्स होते हैं जो काफ़ी टाइम से अपनी ना जो रूप है वो बदल लेते हैं, यानी कि ये जिस तरीके के पत्थर होते हैं लेकिन लगातार ये किसी ना किसी वजह से ये इनका रीसाइकलिंग या रिक्रिस्टलाइजेशन होने की वजह से ये कोई दूसरा यहाँ पर रूप ले लेते हैं, इसीलिए इनको टर्शरी रॉक्स भी कहा जाता है। जैसे कि आपका जेनेसिस, जैसे आपका क्वार्ट्जाइट, जैसे आपका मार्बल, ठीक है, और आपका शेड्स और आपका फिलाइट। आपको पता है कि तीन तरीके के मेनली होते हैं। एक होते हैं सेडिमेंट्री रॉक्स जो किससे बनते हैं, जनरली जो कंकड़ पत्थर आपकी नदियों के साथ में चलते हैं, नदियों के आसपास के रीजन में होते हैं, लगातार घर्षण और एक दूसरे के कांटेक्ट में आने की वजह से उनको सेडिमेंट्री रॉक कहा जाता है। फिर एक आते हैं आपके इग्नियस रॉक्स। इग्नियस वो होते हैं जो लावा से जिनका रूप जो है वो बनता है, लावा बाहर आता है, ठंडा होता है पृथ्वी की सतह पर और वो इग्नियस रॉक का रूप ले लेता है। और मेटामॉर्फिक रॉक्स ऐसे होते हैं जो होते किसी दूसरी फॉर्म में हैं लेकिन लगातार वो एक अलग यहाँ पर रूप ले लेते हैं, एक या दो पत्थर आपस में मिलके उन्होंने एक अलग ही रूप ले लिया, तो इस टाइप के हम मेटामॉर्फिक रॉक कहा जाता है, जिसका जिनको टर्शरी रॉक्स भी बोला जाता है। Next is Chahar Taslim was started by which ruler. ये चाहर तस्लीम जो है ये कौन से ऐसे शासक ने इसको यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया था? चाहर तस्लीम क्या था? चार बार सल्यूट करना, ठीक है, सलाम करना, ठीक है, इस टाइप का। तो इसको इस इंट्रोड्यूस किया था, शुरुआत की थी शाहजहाँ ने। तो शाहजहाँ जो है उसने एक तो सजदा यहाँ से हटा दिया था। सजदा क्या था आपको कि सजदा और पायबोस जो है बलबन ने यहाँ पर करवाया था कि मेरे आगे सर झुकाएंगे और मेरे जूतों को आप चूमेंगे, तो इसको तो यहाँ पर सजदा तो हटवा दिया किसने, शाहजहाँ ने, और इन्होंने चहर तस्लीम यानी कि चार बार सल्यूट आपको करना पड़ेगा। तो जो भी यहाँ पर उनके आ, उनके सामने खड़ा होगा तो उसको दो बार झुकना है और उसका उनका जो फॉरहेड है उसको अपनी पाम से इस तरीके से उसको सल्यूट करना है और अपना हाथ नीचे लेके आना है और फिर वापस से उसको ग्राउंड पे टच करना है, और ऐसा उसको चार बार करना है, ठीक है। दो बार वो झुकेगा और उसके बाद में चार बार वो सल्यूट मारेगा और फिर यहाँ पर नीचे पैरों की तरफ झुकेगा।
नेक्स्ट यहाँ पर है how many Vande Bharat trains were announced in union budget to be manufactured in the next three years. अगले तीन सालों के अंदर ये अभी इस साल के बजट के अंदर बताया गया कि कितनी वंदे भारत ट्रेन जो है वो यहाँ पर लाई जाएंगी। तो आंसर क्या हो जाएगा, याद रखना करेक्ट आंसर हो जाएगा चार सौ ऐसी नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन जो है वो लाई जाएंगी। अब यहाँ पर आपका जनरल बजट जो इस बार का आया था उसने रेलवे मिनिस्ट्री के लिए एक पॉइंट चार लाख करोड़ रुपीस ऑलरेडी साइड रखा हुआ है, जिसमें से पिछली बार यहाँ पर इन्होंने जो अमाउंट रखा था वो वन पॉइंट टू लाख का रखा था, तो इन्होंने नियर अबाउट यहाँ पर बीस हज़ार करोड़ रुपए बढ़ा दिया है railways के लिए। निर्मला सीतारमन जी कह रही हैं हमारी फाइनेंस मिनिस्टर वित्त मंत्री कि चार सौ नई वंदे भारत ट्रेन लाएंगे जो बहुत ज़्यादा फास्ट चलेंगी, बहुत ज़्यादा तेज़ चलने वाली होंगी और काफ़ी एनर्जी एफिशिएंट होगी, यानी कि माइलेज काफ़ी अच्छा इनका यहाँ पर रहेगा। नेक्स्ट है आपका the emergency provisions are contained in the part eighteenth in the constitution of India. कौन से आर्टिकल से लेके कौन से आर्टिकल तक यहाँ पर पार्ट एटीन जो है उसके अंदर इमरजेंसी प्रोविजंस दिए हुए हैं। तो आपको पता है तीन तरीके के आपातकाल होते हैं, एक होता है राष्ट्रीय, एक होता है राजकीय जिसको राष्ट्रपति शासन लगता है जिसके ऊपर स्टेट इमरजेंसी कहते हैं, नेशनल इमरजेंसी, स्टेट इमरजेंसी और तीसरा फाइनेंस इमरजेंसी। तो ये कैसे शुरू होते हैं, नेशनल वाला जो होता है ये आर्टिकल थ्री फिफ्टी टू में गिवन है, स्टेट वाला जो है ये आर्टिकल थ्री फिफ्टी सिक्स में गिवन है, और जो आपका फाइनेंशियल है तो यूं लगा लो एक तरीके से फिफ्टी टू से शुरू होता है और चार चार ऐड कर दो इनमें तो थ्री सिक्सटी हो गया। तो थ्री फिफ्टी टू से लेके कहाँ तक, थ्री सिक्सटी तक। आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा इधर। तो इमरजेंसी आपातकाल के बारे में दिया हुआ है थ्री फिफ्टी टू से लेके थ्री सिक्सटी तक। अभी तक नेशनल इमरजेंसी कितनी बार लग चुकी है, थ्री टाइम्स। ये तो आपकी काफ़ी बार लग चुकी है स्टेट इमरजेंसी, और सबसे ज़्यादा ये उत्तराखंड की सरकार ने बहुत ज़्यादा लगाई है। और फाइनेंस इमरजेंसी अभी तक ज़ीरो टाइम्स लगी है, यानी कि एक भी बार नहीं लगी। ठीक है, आज का last question, who was the first recipient of Aryabhatta award in nineteen ninety nine? Aryabhatta award nineteen ninety nine के अंदर इसके पहले प्रथम प्राप्तकर्ता कौन है या कौन थे? आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर याद रखना, पीडी बावसर जो हैं, पीडी भवसार जो हैं, ये पहले ऐसे यहाँ पर प्राप्त करता रहे आर्यभट्टा अवार्ड के। अब आर्यभट्टा अवार्ड दिया किसको जाता है? ये हर साल ये अवार्ड जो है ये उन लोगों को दिया जाता है जिनका यहाँ पर बहुत ज़्यादा उनकी ज़िंदगी में कंट्रीब्यूशन रहा हो एरोनॉटिक्स में या एरोस्पेस में, यानी कि अंतरिक्ष विज्ञान के अंदर या उससे जुड़ी कोई तकनीक लाने के लिए भारत के अंदर अगर उन्होंने इस टाइप का विज्ञान जो है आपका अंतरिक्ष विज्ञान है उसके लिए अगर भारत के अंदर कुछ किया है तो उनको दिया जाता है आर्यभट्टा अवार्ड। अब इसको देता कौन है? तो आर्यभट्टा अवार्ड देता है Astronautical Society of Asia India, जिसे एएसआई कहा जाता है, एस्ट्रोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया। अब इसके अंदर एक लाख रुपए कैश में दिया जाता है और इसके साथ में एक साइटेशन यहाँ पर दिया जाता है, एक उनकी तरफ से एक you know documentation दिया जाता है, प्लस एक लाख रुपए कैश दिया जाता है। और 1999 में पहले प्राप्तकर्ता कौन बने थे? पीडी भवसार यहाँ पर पहले प्राप्तकर्ता बने थे। अब यहाँ पर आज का सेशन होता है ओवर। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो गाइज प्लीज़ जाते जाते लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना। डेली यहाँ पर डेली तो नहीं लेकिन हाँ वीकली जो है ऑल इंडिया लाइव मॉक होता है, बिल्कुल फ्री होता है। आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकते हैं OLIVEBOARD की ऐप पर, और ये ऐप जो है ये आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही है इसी वीडियो के। तो अगर आप अभी इस वीडियो को देख रहे हो, इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही लिंक दिया हुआ है, आपको इधर उधर प्ले स्टोर पर भी सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा यहाँ पर जाइए और इसको एनरोल करिए। और मेरे अगर आपको सीजीएल या SSC के सीपीओ किसी भी चीज़ का अगर आपको कोई भी कोर्स लेना है, एमटीएस, सीएचएसएल, ये सारे मेरे पेड कोर्सेज जो हैं ये अवेलेबल हैं OLIVEBOARD APP पर। आपको बस क्या करना है, SSC सुपर एलीट खरीदना है और SSC सुपर एलीट में आपको SSC के सभी एग्ज़ामों की क्लासेस, सारे कोर्सेज, सारे बैचेस प्लस आपको मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। और गाइस पता है कितने में आपको नौ सौ रुपये में, आठ सौ नौ सौ रुपये में ये सब कुछ मिल जाएगा। लेकिन उसके लिए आपको शीतल कोड यूज़ करना पड़ेगा, S H double E T A L, यानी कि आपको SSC से जुड़ा हुआ सब कुछ मिल रहा है सभी एग्जाम्स का, सिर्फ एक ही इससे, और वो भी छः महीने की वैलिडिटी के लिए। मतलब अगर आप छः महीने की वैलिडिटी देख रहे हैं तो नौ सौ रुपये आपके लिए, ये लगा लीजिए नौ सौ हज़ार रुपये, मतलब आपको सौ रुपये पर मंथ पड़ रहा है। तो शीतल कोड का यूज़ करना ना भूलें। And thanks for watching guys, please like share and subscribe to the channel, और कमेंट करके बताइएगा आपको सेशन कैसा लगा, और नोटिफिकेशन रिसीव करने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thank you so much everyone, bye bye and take care and wish you guys all the best.